Hello guys, welcome back to the channel. और जैसा कि आप लोग को मैं वादा किया था कि मैं आप लोग के लिए एफ सी कंटेंट्स लाऊंगा। पिछली बार fc 24 काफ़ी लेट स्ट्रीम करना स्टार्ट किया, इसलिए उसमें कुछ भी चीज़ देना पॉइंटलेस लगा हमको, इसलिए हम कोई भी वीडियो उस पर अपलोड नहीं किया। ये मेरा पहला वीडियो है जिसमें मैं आपको गेम के सेटिंग्स के बारे में एक्सप्लेनेशन दूंगा और ये छोटा सा वीडियो रखूंगा ताकि आप जल्दी से झटपट अपना गेम का सेटिंग कर लो, कम से कम इतना कि आप खेल पाओगे। बहुत से लोग होते हैं कि इंस्टॉल हो जाता है गेम, इंस्टॉल होने के बाद आदमी क्या कहते हैं गेम खेल नहीं पाता है। होता क्या है कि बहुत सारी सेटिंग्स ना नए आने पर चेंज हो जाती है, तो लोग करते क्या है कि सेटिंग्स आने का इंतज़ार करते हैं कि जो एक प्रो प्लेयर हुआ वो आपको क्या कहते हैं सेटिंग्स बताए, तो आप तो मैं उससे पहले चाहता हूँ कि मैं आप लोग को एक अच्छी सेटिंग्स बता दूँ जिससे कि आप अपना fc 25 की जर्नी तुरंत ही शुरू कर सकते हो। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो आपको पता है क्या करना है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो और वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दो और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दो अगर आपके दोस्त भी fc 25 कंटेंट्स पसंद करते हैं तो। तो चलिए गेम को शुरू करते हैं। ये मेरा गेम लॉन्च हो गया है। सो, इस बार के Gameplay में और गेम सेटिंग्स में दोनों में मैं कहूँगा गेम सेटिंग्स में कम डिफरेंस है, लेकिन Gameplay में पूरा डिफरेंस है। ये सारे लोग देख सकते हैं कि पूरा का पूरा ईए ने Gameplay ही बदल दिया है। तो वो सिनेरियो क्या होगा कि आदमी जब गेम खेलेगा तो उसको फिर से नई चीज़ें सीखनी पड़ेगी। ये देखिए, ये हमारा मेन स्क्रीन हो गया। तो चलिए झटपट से वीडियो को शुरू करते हैं और आपको गेम सेटिंग्स की ओर लेकर चलता हूँ। ये देखिए, आपको कुछ नहीं, पहले यहाँ सेटिंग्स में जाना है। पहले आपको कुछ नहीं, सबसे पहले आपको जो सेटिंग्स करनी है वो ऑनलाइन सेटिंग्स करनी है। ऑनलाइन सेटिंग्स इसलिए बोल रहा हूँ कि आपका गेम लैग नहीं हो। फिर प्राइवेसी सेटिंग्स, ठीक है, प्राइवेसी सेटिंग्स में आके ये सारे बार्स को आपको अनचेक कर लेना है, जैसे आपने fc 24 में किया होगा। अगर नहीं किया है तो कर लो, क्योंकि ये आपका Gameplay को स्लो करेगा और आपके पिंग को हाई करेगा। क्योंकि देखो survey play time use data है, वो हमेशा सर्वे में लगा रहेगा आपको कि आप कुछ चीटिंग तो नहीं कर रहे हो। बहुत से लोग चीट कोड यूज़ करते हैं। जैसे इसी टाइम पर एक, अब एक बार का इंसिडेंट बताता हूँ कि एंटोइन ग्रीजमैन, जो कि एक बहुत ही अच्छे फुटबॉलर हैं, उनका चैनल और उनका आईडी ईए वालों ने बैन कर दिया था जब वो फीफा के साथ पार्टनर थे। ब्लॉक करने का रीज़न ये था कि वो चीट कोड इस्तेमाल कर रहा था। सोचो, एंटोइन ग्रीजमैन जैसा बड़ा प्लेयर ये बहुत पहले का इंसिडेंट है जब फीफा के साथ पार्टनरशिप, तो, तो पहला सेटिंग बता दिया, कुछ नहीं, प्राइवेसी सेटिंग्स, और ये तीन आपको बॉक्सेस को अनचेक कर देना है, ठीक है। उसका चलिए हम आपको सेटिंग्स की ओर लेकर चलता हूँ। सेटिंग्स में हम जाएंगे गेम सेटिंग्स, कंट्रोल सेटिंग्स भी आपको बता दूंगा और आपको वीडियो कैलिब्रेशन भी बता दूंगा कि आप जब खेलो तो आपके गेम पर पूरी पकड़ हो, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। अब आ जाते हैं हम जल्दी से आपको, हम्म, कहाँ गया, ये हो गया कैमरा। कैमरा का सेटिंग्स जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको नेक्स्ट में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। और अगर आप लाइव आते हो, मैं आज लाइव भी होने वाला हूँ, ये वीडियो बहुत जल्द लाइव हो जाती है, मैं लाइव भी आता हूँ, तब लाइव स्ट्रीम पे आकर हमसे इस सवाल का जवाब पूछ सकते हो। मतलब आपको एक वीडियो आने से पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ठीक है, चलिए Gameplay में आप आगे बढ़ते हैं। आपको करना सबसे पहले क्या है देख लीजिए, प्रीसेट को आप कंपेटिटिव रखोगे जैसा आप उसमें रखते थे अपना fc 24 में, ठीक है। ऑटो शॉट्स ऑफ कर दोगे क्योंकि ये ऑलरेडी ऑफ हो जाएगा कंपेटिटिव जैसे आप करोगे, और ये ऑनलाइन पे कंपेटिटिव ही रहता है जैसा पहले भी रहा है। शॉट को आप असिस्टेड रखोगे। मैं बेसिकली मैं बहुत से लोग प्रिसीजन और मैनुअल इस्तेमाल करते हैं, जितने भी प्रो प्लेयर्स हैं वो मैनुअल इस्तेमाल करते हैं। मैनुअल यूज़ करने का रीज़न क्या है कि आपका शूट पर अगर पूरा पकड़ है कि आप कहीं से भी शूट कर सकते हो, अगर आपका शूट और शूट करने का तरीका अगर प्रिसाइज, प्रिसाइज है, मेरे कहने का मतलब, तो वो आप यूज़ कर सकते हो इसको, ठीक है। अगर आपका प्रिसाइज नहीं है तो मैं कहूँगा आपको इसको असिस्टेड पे यूज़ करने के लिए, ठीक है। टाइम फिनिशिंग ऑन रखोगे, टाइम फिनिशिंग इंडिकेटर बार आता है जो कि मैं आपको कैमराज और जब विजुअल एक्सप्लेन करूँगा ना उस टाइम पे आपको बता दूंगा। वो आपको टाइम फिनिश अगर आप नहीं करना जानते हो तो टाइम फिनिश आप कर सकते हो, दो बार आपको शूट बटन प्रेस करना होता है, ठीक है। अब आ जाते हैं पासिंग पर। पासिंग में सेमी रखना है क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि अगर आपका right sorry left D pad जो रहता है वो अगर ख़राब होता है तो उससे अगर आप अगर ख़राब भी रहे, अगर आप पास करना चाहते हो, बहुत से लोग होते हैं कंट्रोलर नहीं चेंज कर पाते हैं। कंट्रोलर नहीं चेंज करने का रीज़न क्या होता है कि बहुत सा उसमें शूट मिस हो जाता है, बहुत से लोगों से पासिंग अच्छे से नहीं होती, तो ये सेमी बहुत मदद करता है। आप अगर हल्का सा भी उसके तरफ रखोगे और पावर अच्छे से यूज़ करोगे तो वो पास उसे दे देगा, ठीक है। लॉब पास भी आप सेमी रखना, सेम कंडीशन सेम सब कुछ जो बताया आपको थ्रू पास के लिए भी। ग्राउंड पास असिस्टेड रखना क्योंकि एनुअल में क्या होता है कि आपको एकदम प्रिसाइज, अगर आप बॉल रोल यू वगैरह यूज़ करते हो तो बहुत से लोग होते हैं ball roll skill move use करते हो, वो उसको मैनुअल पर रखते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि उनका पास वहाँ तक पहुँचना ही पहुँचना है, वो उतना पार पावर लगते हैं। असिस्टेड भी इसलिए रखने के लिए बोल रहा हूँ कि पहले जब तक आपके गेम पर पकड़ ना हो जाए, गेम पर अगर पकड़ हो जाता है तब आप क्या कहते हैं कर सकते हो।
ठीक है। और उसके बाद आते हैं क्रॉस असिस्टेंस पे। क्रॉस असिस्टेंट पे आपको असिस्टेड रखना है, ठीक है। क्रॉस असिस्टेंट क्या करेगा आपका, सो, उसके बाद आपको क्रॉस असिस्टेंस पर असिस्टेड रखना है। सेम चीज़ सेम कंडीशन, पासिंग में जितना असिस्टेड रख रहे हो उसका मतलब कि आपको पासिंग पर पकड़ लानी होगी और कंप्यूटर का आपको हेल्प मिलता रहेगा। ये आपको गोल मारने में मतलब मदद करता है। बहुत से लोग होते हैं कि इसका इस्तेमाल करते हैं है कि जब आपको क्या कहते हैं कि बहुत सारे लोग मैन टू मैन मार्क खेलता है, बहुत सारे लोग प्रेसिंग मूवमेंट पर ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो उस टाइम पर अगर आपका मैनुअल पासिंग रहेगा तो पासिंग वहाँ तक पहुँचने में बहुत सारे लोग होता है ए आई ब्लॉक भी होता है तो ए आई ब्लॉक से वो रुक जाएगा, इसलिए असिस्टेड ताकि कंप्यूटर भी थोड़ा सा ये हो सके। पास रिसीवर लॉक को लेट पे रखना है। लेट पे रखने का रीज़न इसलिए कि आप जब किसी को पास कर रहे हो, नॉर्मल सी बात है इसको फास्ट एनिमेशन स्टार्ट, क्योंकि वो नॉर्मल सी बात है पावर अप, बहुत से लोग पावर अप रखते हैं। पावर अप इसलिए रखते हैं क्योंकि बॉल आया टक से आया पास कर दिया, वो उसके लिए यूज़ होगा कि जिसके पास latency two M S one M S इस तरह से आ रही है, वो लोग इसको यूज़ कर सकते हैं पावर अप को। और पावर अप बहुत कम ही लोग इस्तेमाल करता हुआ मैं देखा हूँ, क्योंकि पावर अप के लिए आपको ये दोनों बटन आपको एल वन और आर वन दोनों होल्ड करके रखने पड़ते हैं, ठीक है। अब आते हैं सेंसिटिविटी। सेंसिटिविटी नॉर्मल कर देना, बहुत से लोग इसको ये करके रखते हैं, हाई करके रखते हैं सेंसिटिविटी को। इसका हाई करने का रीज़न ये है कि हल्का सा दबाया पास, हल्का सा दबाया पास, हल्का सा दबाया पास, और ऊपर से प्रिसिशन जाएगा आपका। फिर आपको क्लियरेंस क्लासिक, बहुत से लोग इसमें डिफेंडिंग में, सॉरी अब आता हूँ तो डिफेंडिंग में आपको बहुत से लोग इसमें क्लासिक के जगह डायरेक्शनल रखते हैं। डायरेक्शनल का रीज़न क्या है कि जिस तरफ आप मूव करके ये सूट बटन दबाओगे उसी तरफ आपका, आपका जो रहेगा डिफेंडर या जो भी प्लेयर रहेगा उस तरफ ही बॉल को उड़ाएगा। क्लासिक में क्या है कि वो अनडायरेक्शनल कहीं भी उड़ा सकता है, इसलिए जॉकी को मैनुअल रखना है, जॉकी के लिए कुछ नहीं, एल टू प्रेस करना है। डिफेंडिंग, टैक्टिकल डिफेंडिंग मैं यूज़ करता हूँ। मैं टैक्टिकल डिफेंडिंग यूज़ करने का रीज़न क्या है, है कि मैं डिफेंडिंग पर ज़्यादा पकड़ पाना चाहता हूँ, मेरा डिफेंडिंग बहुत ख़राब है, तो मैं उसको वापस से अपना डिफेंडिंग कैपेबिलिटी को गेन करने के लिए इसे टैक्टिकल पर रखा हूँ। क्या किया है, आधा हद तक मैनुअल रहे, तो उससे क्या होगा, गोल्स तो मैं खाऊंगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको डिफेंडिंग पर पकड़ आ जाएगा। अगर स्टार्टिंग में अगर आप एडवांस यूज़ करते हो तो फिर जब लड़के लोग अच्छे अच्छे कार्ड्स अनलॉक हो जाएंगे, जैसे बहुत सारे कार्ड्स आ रहे हैं, तो वो कार्ड्स जब अनलॉक होना स्टार्ट हो जाएंगे, 90 प्लस कार्ड्स जब आने लगेंगे, तो एडवांस डिफेंडिंग अगर आप यूज़ करोगे तो बहुत ईजिली वो आपको गोल मार सकता है। होता क्या है कि एडवांस डिफेंडिंग में आपको पेनल्टी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि कंप्यूटर आपको हल्का सा भी पुश कर दिया, अब हल्का सा दबाए बॉल खींचने के लिए, लेकिन वो क्या कर दिया, उसको पुश कर दिया, पुश कर दिया, वो फेल हो गया और फिर आपको पेनल्टी करनी पड़ जाती है, मिल जाती है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसको टैक्टिकल रखोगे और प्रेसिजन पासिंग पर, मतलब अपना डिफेंडिंग पर आपको थोड़ा सा पकड़ लाना पड़ेगा, ठीक है।
Pass ball of block assistant जो एआई है वो आपको ऑन रखना है, क्योंकि कहीं से भी पास को अगर आप, जैसे कि होता क्या है कि बहुत से लोग ग्राउंडेड शूट के लिए ना ये आर वन बटन और ट्रायंगल जो बटन है इसका इस्तेमाल करते हैं ताकि वो ग्राउंडेड शूट कर सके, और वो कि बहुत ही अच्छा मूव है। अब डी में जाकर मेसी जिसके पास प्रिसीजन पासिंग वाला जो रहता है प्लस स्टाइल, या अभी तो प्लस नहीं मिलेगा, प्रिसीजन पास का स्टाइल रहता है, उससे अगर आप आर वन और फिर सॉरी ट्रायंगल दबाओगे तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इस चीज़ का भी आपको बना दूंगा वीडियो, बस कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट सेक्शन में आप बताना कि आपको और किस तरीके के वीडियोस चाहिए, जो कि मैं आपको अच्छे तरीके से ग्लिचेस के साथ समझाऊंगा कि अगर ऐसा हुआ तो ये ग्लिचेस आएगा, ऐसा नहीं हुआ तो ये ग्लिचेस आएगा। मैं दोनों उसका सही चीज़ भी बताऊंगा, अगर आप नहीं यूज़ करोगे और कोई आपका अपोनेंट यूज़ कर रहा है तो वो भी बताऊंगा, ठीक है। अब आते हैं स्विचिंग की ओर। Switching only on air balls. Air balls इसलिए कि अगर आप क्लासिक यूज़ करते हो, मैं क्लासिक यूज़ करता हूँ, उसमें कंट्रोलर सेटिंग्स में मैं क्लासिक यूज़ करता हूँ। क्लासिक में होगा क्या कि ओनली ऑन एयर बॉल, जब बहुत से लोग होते हैं कि एयर बॉल्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मतलब हवाई पास ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो होगा क्या कि बॉल के पास प्रिसाइजली आपको प्लेयर पहुंचेगा। मतलब एग्जांपल दे देता हूं कि अगर आप जैसे कि प्लेयर को पास दे रहे हो, प्लेयर अगर आपका दो गज आगे है तो आप उसको पास कर दिए तो वो सामने वाले जो डिफेंडर है वो आपको कैसे रोक पाता है, क्योंकि उसने ये सेटिंग ऑन कर रखी रहती है। इस सेटिंग से होता क्या है बेसिकली, इसका हो, काम क्या क्या रहता है कि प्रिसाइज जो बॉल जहाँ गिरेगा वो उसको पता हो जाता है सिस्टम को, और वो प्लेयर, वो उससे नज़दीक जो प्लेयर होगा वो उसको आपको मार्क करा देगा। ये बहुत ही बढ़िया सेटिंग्स है जो कि फीफा से चला आ रहा है। इसमें ऑटो स्विचिंग मूव असिस्टेंस बहुत से लोग यूज़ करते हैं, लेकिन मैं इसको नन पे रखता हूँ और इस पर मैं कोई कमेंट नहीं देना सक चाहता हूँ, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि भाई जो तेज़ से पास करता है, तेज़ से पास करने वाले का एमएस का पिंग भी बहुत लोग नहीं देखते हैं कि पिंग कितना अच्छी उसकी आ रही होती है, तो वो लोग इसको यूज़ करते हैं, लोग सॉरी इसको हाई पे करके यूज़ करते हैं। मैं इसको नन पे यूज़ करता हूँ क्योंकि मुझे नहीं पड़ा इसका मतलब यूज़ है। राइट स्टिक स्विचिंग क्लासिक रखिएगा। क्लासिक से फ़ायदा क्या रहेगा कि आपका नियरेस्ट बॉल जहाँ पर बॉल रहेगी वहाँ पर आप इसको स्विच कर सकते हो। ये भी आप स्विचिंग के लिए यूज़ होती है, ये डायरेक्शनल रहता है। जिस डायरेक्शन पे मान लीजिए जैसे कि आप आ, प्रेस करने के लिए, मतलब कोई भी जैसे कि आप लोग को कस्टम रखते हो कि बहुत से लोग देखिए मैं क्लासिक यूज़ करता हूँ, मैं उसका बता रहा हूँ कि मैं एल वन यूज़ करता हूँ, तो एल वन अगर जैसे मैं प्रेस करूँगा तो वो उस प्लेयर पे ना पहुंचे जिस प्लेयर पे मैं चाहता हूं। तो उस चीज़ पे प्रो प्लेयर्स क्या करते हैं कि इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। ये तब होता है जब आपको free kicks, short free kicks, फिर आपको क्या कहते हैं कॉर्नर्स, वो सब रोकने के होते हैं ना, तो उसमें ये चीज़ बहुत काम आती है। तो इसको आप क्लासिक रख सकते हो, मैनुअल रख, प्लेयर रोटेशन, अडेप्टिव, अडेप्टिव और ये जो नया सेटिंग्स आपको दोनों दो दिया है, प्लेयर रोटेशन आपको तुरंत चेंज कर देगा। मैं क्लासिक यूज़ करता हूँ।
राइट स्टिक स्विचिंग रेफरेंस, ये प्लेयर रिलेटिव रहता है और इसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ टिप्पणी करना नहीं चाहता हूँ क्योंकि बॉल रिलेटिव रख के कभी फ़ायदा हुआ नहीं है। प्लेयर रिलेटिव से फ़ायदा क्या होता है कि जो हैवी प्लेयर रहा वो उसको मार्क अच्छे से करता है। और सेंसिटिविटी को आपको फोर पे रखना है और next player switching closest to ball, अगर आप बॉल पोजीशन में लूज़ कर रहे हो तो क्लोजेस्ट टू बॉल रहेगी, अगर आप उसके अलावा कोई यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ कर सकते हो क्लासिक, लेकिन मैं नियरेस्ट टू बॉल यूज़ करता हूँ। ये एक बहुत बढ़िया सेटिंग है इसमें। और रोटेशन टाइम मॉडिफायर ऑफ रहेगा, रिएक्शन टाइम मॉडिफायर सेंसिटिविटी छः पे रहेंगे और प्लेयर प्लेयर लॉक ऑन रहेगा। अब आते हैं ड्रिबलिंग पे। ड्रिबलिंग वाला चीज़, जैसे अगर आप इसको ऑन रखोगे प्लेयर लॉक को, इसको ऑफ करोगे तो कंसेप्चुअल ड्रिबलिंग ऑन हो जाएगी, ठीक है। ये ये बेसिक ये आपको मैं बता रहा हूँ जो सेटिंग्स है ये सारे आपको हेल्प करेंगे अच्छा प्लेयर बनने के लिए। जब आपको प्रो प्लेयर आप लगे कि आप बन बन सकते हो, आपको एबिलिटी है कि आप सब प्लेयर्स पर बराबर कंट्रोल कर सकते हो, तब आप ये कंटेक्सचुअल जो आपको ये क्या कहते हैं ड्रिबलिंग जो यहाँ पर शो कर रहा है इसको आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। गोलकीपर में असिस्टेड रहेगा, इस पर कोई मैं ये नहीं करना चाहता, मैं स्टार्टिंग से असिस्टेड यूज़ किया हूँ और कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि अगर आप असिस्टेड, क्योंकि बाकी सब में क्या होता है ना कि मैनुअल पे ना आपको कीपर पे कंट्रोल आना चाहिए और कीपर का कंट्रोल इस चीज़ से सेव होता है कि किस पे से डाइव करेगा, किस पर से वो बॉल झुक के रोकेगा, किस पर से उसको बॉल को पुश करना है और किस से उसको कैच करना है। तो इतना आपको ध्यान नहीं रहेगा। जब आप शेप वन वन कीपर के साथ होगे तो आपको उतना ध्यान नहीं रहेगा कि अरे भाई पास वाला दबाऊंगा तो पकड़ेगा और ये वाला दबाऊंगा तो दौड़ेगा। तो असिस्टेड में क्या रहेगा कि थोड़ा सा आपको कंप्यूटर भी हेल्प करेगी और थोड़ा सा आपको खुद से भी करना पड़ेगा। वो चीज़ का भी एक गोलकीपर का भी वीडियो मैं बना दूंगा आप लोग के लिए। जिस जो चीज़ में दिक्कत सब लोग को लगता है, अधिकतर प्लेयर्स को जो कमज़ोर हैं, बहुत से मैचेस हारते हैं, मैं उनके लिए ये कर दूंगा। बस बशर्ते ये है कि लाइक बटन दब जाना चाहिए भाई। और एनालॉग स्प्रिंट ऑफ रहेगा। एनालॉग स्प्रिंट का एक बेसिकली सेंस क्या होता है कि एनालॉग आपको क्या कहते हैं, कभी-कभी लोग इस पर एक्टिवेट कर लेते हैं। तो एनालॉग से होता क्या है कि आपका राइट साइड का जो ये जो आपका <clears throat> सॉरी ये राइट साइड का जो आपका जो जॉयस्टिक रहता है उसको आपको क्या कहते हैं यूज़ करने का पड़ता है। तो होगा क्या कि आप कभी छोड़े उसको पकड़े तो फिर वो बॉल इस स्प्रिंट से मूव करता है और उतनी फास्ट मूव नहीं करता है। मतलब किसी प्लेयर का पेस अगर 99 रहा और एनालॉग स्प्रिंट ऑन रही तो आपको दोनों प्रेस करना होता है। बहुत से यूट्यूबर्स कहते हैं कि इसको से स्लो होता है, स्लो नहीं होता, आपको दोनों यूज़ करना पड़ता है। मतलब आपको जैसे मैं क्लासिक यूज़ करता हूँ, क्लासिक पे बता रहा हूँ, आर टू भी प्रेस करना पड़ेगा और आपको ये वाली जो जॉयस्टिक की आपको की दिख रही है राइट साइड वाली, ये भी आपको आगे की ओर प्रेस करनी पड़ेगी, तो ही उसके फुल स्पीड का आप इस्तेमाल कर पाओगे। अगर ऑफ रखोगे तो सिर्फ ये से काम हो जाएगा।
फिर आते हैं ट्रिगर इफेक्ट। ट्रिगर इफेक्ट क्या होता है कि अगर आप इसको ऑन रखते हो, जैसे ये लिख रहा है, तो ट्रिगर इफेक्ट आपको क्या करेगा कि किसी भी चीज़ का मतलब सेंसिटिविटी का आपको ये मोड ऑन कर देगा। मतलब आपका प्लेयर, अगर आप प्लेयर के पास रेंटलेस है तो ट्रिगर इफेक्ट बहुत सही है। मैं इस पर ज़्यादा आप लोगों को नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं इसको हमेशा ऑफ रखा हूँ जब से अभी से स्टार्ट किया हूँ खेलना। 24 आपको उससे पहले भी ये ट्रिगर इफेक्ट था, ट्रिगर इफेक्ट उसी में काम करता था जिस प्लेयर की सेंसिटिविटी हाई रहती थी। सेंसिटिविटी कहने का मतलब है कि प्लेयर के आपको डिफेंडिंग स्टैट्स में जाना है, उसमें जिसका आपको एजिलिटी ज़्यादा होगा। इसलिए देखना प्रो प्लेयर्स का सबसे बड़ा एक कॉन्सेप्चुअल चीज़ रहता है, प्रो प्लेयर का कॉन्सेप्ट ये रहता है कि वो ज़्यादातर हमेशा यूज़ करते हैं आपको high sensitivity players. High sensitivity का कहने का सेंस है हाई एजिलिटी प्लेयर्स, भले शूटिंग कम हो चलेगा, लेकिन वो आपको एजाइल होना चाहिए। और फीडबैक आप यूज़ कर सकते हो ऑन करके, मैं ऑफ रखता हूँ क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि ज़्यादा शेक कर जाता है तो एक वो बार खुल जाता है और उससे आपको ई को मैसेज चला जाता है, वो उस टाइप का भी कभी-कभी इसके साथ होता है, इसलिए बहुत से लोग उसको ऑफ रखते हैं। या ये थोड़ा सा हेक्टिक चीज़ है। सो गाइस ये है हमारा पूरा का पूरा गेम सेटिंग। नेक्स्ट मैं आपको कैमरा सेटिंग्स आपको बता दूंगा, और अगर आप हमारे साथ लाइव जुड़ोगे तो लाइव पे मैं कैमरा सेटिंग्स ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दूंगा और वीडियो इसके लिए अलग से बना दूंगा। सो गाइस मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप खेलना इसको चालू रखिए। मैं आपके लिए Gameplay के साथ भी एक वीडियो बनाऊंगा कि जो नया प्रीसेट्स गेम प्लेज आए हैं वो भी आपको हेल्प हो जाएगी। तो आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.